नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल पर। आज हम आपको हीमोग्लोबिन को बढ़ाने के लिए कुछ प्राकृतिक तरीकों के बारे में बताएंगे। हीमोग्लोबिन व्यक्ति के लाल रक्त कोशिकाओं में मौजूद प्रोटीन होता है। यह कोशिकाएं शरीर के सभी अंगों में ऑक्सीजन पहुंचाने का कार्य करती हैं। इसके साथ ही हीमोग्लोबिन की मदद से ही व्यक्ति के शरीर के अंगों से कार्बन डाइऑक्साइड बाहर निकलती है। यदि व्यक्ति के शरीर में हीमोग्लोबिन का स्तर कम हो जाए तो शरीर के कई कार्यों में परेशानी आने लग जाती है। व्यक्ति में हीमोग्लोबिन की कमी कई कारणों से हो जाती है, जैसे कि आयरन की कमी से एनीमिया, प्रेगनेंसी, किडनी व लीवर संबंधी रोग होना व किसी प्रकार के दीर्घकालिक रोग आदि से हो सकती है। हीमोग्लोबिन की कमी में व्यक्ति को दिल की धड़कने अनियमित होता है, त्वचा में पीलापन, थकान, मांसपेशियों में कमजोरी, बार-बार व बिना किसी वजह के घाव होना और बार-बार सिर दर्द आदि की समस्या होने लगती हैं। तो चलिए दोस्तों, आज हम आपको कुछ ऐसे प्राकृतिक तरीकों के बारे में बताएंगे जिन्हें अपनाकर आप हीमोग्लोबिन को बढ़ा सकते हैं। सबसे पहले एक निवेदन उन सभी दर्शकों से जो आज पहली बार हमारे चैनल पर आए हैं, कृपया हमारे चैनल की सदस्यता को ज़रूर ले लें ताकि आप हमसे जुड़े रहें, हमारे द्वारा दी गई जानकारी को रोज़ देख पाएँ और उनसे फ़ायदा भी उठा सकें। साथ ही सही जानकारी के लिए इसे अंत तक ज़रूर देखिएगा। जब शरीर में फॉलिक एसिड की कमी होती है तो शरीर में हीमोग्लोबिन का स्तर गिरने लगता है। इसलिए अगर आप चाहते हैं कि हीमोग्लोबिन का स्तर सही बना रहे तो आपको खाने में ऐसे आहारों को शामिल करना होगा जो फॉलिक एसिड से भरपूर हों। इनमें आप दाल, बंद गोभी, ब्रोकली, बादाम, मटर और केले को शामिल कर सकते हैं। अपना हीमोग्लोबिन का स्तर को बढ़ाने के लिए आप आहार में आयरन से भरपूर फलों को शामिल कीजिए। अगर आप रोज़ एक सेब या एक अनार अपने आहार में शामिल करते हैं तो यह हीमोग्लोबिन के स्तर को ठीक करने में आपकी मदद कर सकता है। नेटल, कंडाली या सिणौल कई गुणों से भरपूर होती है। इसमें vitamin B, iron, vitamin C होते हैं जो हीमोग्लोबिन के स्तर को बेहतर बनाने में आपकी मदद कर सकता है। आप कंडाली की चाय बनाने के लिए दो चम्मच सूखी कंडाली के पत्तों को एक कप पानी में उबालकर पी सकते हैं। इससे आपको फायदा होगा।
ऐसे कई आहार होते हैं जो आयरन को नष्ट कर सकते हैं या फिर ब्लॉक कर सकते हैं। ऐसे आयरन और कैल्शियम को कभी भी एक साथ नहीं खाना चाहिए। इसके अलावा ज़्यादा कॉफ़ी, चाय, कोला, सोडा, वाइन वगैरह को भी लेने में नियंत्रित रखें, क्योंकि ये सब लेने से आपको नष्ट हो सकता है। इसके अलावा खुद को व्यायाम के लिए भी समय दीजिए, क्योंकि अगर आप व्यायाम करेंगे तो शरीर में ऑक्सीजन का संचालन सही तरह से होगा और सही और संतुलित आहार लेकर आप हीमोग्लोबिन के स्तर को सही कर सकते हैं। तो दोस्तों, यदि आपको आज की हमारी जानकारी अच्छी लगी हो तो इसे लाइक, शेयर और कमेंट ज़रूर कीजिएगा। इसे देखने के लिए आप सभी को बहुत-बहुत धन्यवाद।